आर्थिक रूप से सफल होना कौन नहीं चाहता। हर किसी के मन में ये अभिलाषा होती है, ये जागृति होती है कि मैं आर्थिक रूप से सबल बनूं, अपना और अपने परिवार का भला कर सकूं। इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज बात करने जा रहे हैं मेष लग्न के अनुसार आपके अपने जीवन में धन की स्थिति क्या होने वाली है, वो कौन सी दिशा होगी जिस दिशा से आपको धन की प्राप्ति होगी, वो कौन सी दिशा होगी जहाँ से लाभ की प्राप्ति होगी, माध्यम कौन बनेगा आपको धन देने का, और साथ ही साथ यदि खर्च बढ़े हुए हैं तो इस खर्च को रोकने का हमेशा के लिए एक समुचित उपाय कौन सा किया जा सकता है, और अंत में बताएंगे वो कौन से उपाय हैं जिससे आर्थिक समृद्धि हमारा निरंतर आगे बढ़ सके। एक एक बातों को समझिएगा, हो सकता है आपके जीवन में ये बड़ा काम आए। समझते हैं सबसे पहले आपके लगन को। मेष लग्न के स्वामी स्वयं मंगल बनते हैं और मंगल देवता ने धन का डिपार्टमेंट अपना बांटा है शुक्राचार्य को। यही आपके धन का डिपार्टमेंट है, दूसरा स्थान जहां पर दो नंबर लिखा है, इसके स्वामी बनते हैं शुक्राचार्य जी। यही शुक्राचार्य धन के कारक भी माने गए हैं। इस हिसाब से देखा जाए तो आर्थिक सबलता सदैव मेष लग्न के जीवन पर एक अच्छी खासी इनकी ज़िंदगी पर बनी होती है। होता है कभी-कभी ग्रहों का अंतर्दशा महादशा हमारे जीवन पर नकारात्मक पड़ता है, जिसके कारण से इसके आर्थिक परेशानी भी आती है, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये स्थान आपका यदि मजबूत हो जाए और आप यहाँ से आर्थिक रूप से संपन्न न हो पाए। इसके लिए आप ये समझें, दूसरा स्थान जहाँ के स्वामी शुक्र हैं, दूसरा दो दो नंबर है, इसे माना गया है अर्थ त्रिकोण की राशि मानी गई है, इसलिए धन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स मानेंगे। आपकी जो धन की दिशा होगी दो नंबर के हिसाब से आपके लिए दक्षिण दिशा सदैव धनदायक दिशा मानी जाएगी। आप जहाँ पर आपका जन्म हुआ है वहाँ से आप देखेंगे दक्षिण दिशा आपके लिए धनदायक होगा, या फिर आप जहाँ वर्तमान में रहते हैं, यदि काफ़ी लंबे समय हो गए आपको एक जगह पर रहते हुए और वहाँ से आप देखेंगे तो दक्षिण दिशा में आप अपने धन प्राप्ति का प्रयास करेंगे। आपको भले कुंडली के अनुसार कुछ विलंब या कुछ परेशानी आएगी, लेकिन निरंतर लंबे समय के अवधि तक यदि देखा जाए तो हमेशा वो आपके लिए धनदायक होगा। दूसरे तौर पर हम समझते हैं कि लाभ कहाँ से होगा। भाई हमारा धन वो हो गया, मान लीजिए कोई सामग्री है हमारी, इसे हमने बीस रुपये में खरीदा और यदि उसे बीस रुपये में बेच दिया तो वो हमारा धन हुआ। लेकिन यदि बीस का जो सामग्री है इसे हमने यदि तीस में बेच दिया वो हमारा दस रुपये लाभ होगा। तो इस हिसाब से देखा जाए तो लाभ की दिशा कौन सी होगी आपके लिए, तो लाभ की दिशा को प्रदर्शित करता है ठीक आपके ग्यारहवें घर। ग्यारहवें घर, ग्यारहवां घर जो होता है वो आपके लाभ की दिशा है, जहाँ पर ग्यारह नंबर लिखा है। ग्यारह नंबर को देखते हैं तो ये हमारे काम त्रिकोण के अंतर्गत यह प्रदर्शित होती है, जिसके स्वामी बनते हैं स्वयं शनिदेव। इस हिसाब से देखा जाए तो आपको सदैव पश्चिम दिशा से धन की प्राप्ति का एक सोर्स बन सकता है। लाभ प्राप्ति, लाभ के अंतर्गत आपकी कामनाओं की पूर्ति आ जाती है, जो आपकी इच्छाएं हैं उनकी पूर्ति आ जाती है। इन सब के लिए आप पश्चिम दिशा में प्रयास कर सकते हैं अपने जन्म स्थान से, अथवा आप वर्तमान में जहाँ पर रहते हैं उस स्थान से भी आप पश्चिम दिशा को देखिए, आपको निरंतर वहाँ से लाभ मिलने की संभावना अधिक रहेगी।
अब तीसरा पॉइंट है कि माध्यम कौन बनेगा भाई, धन प्राप्ति का माध्यम किसके द्वारा हमें धन की प्राप्ति होगी या हम क्या करें जो धन की प्राप्ति वहाँ से होगी। तो यहाँ पर दो नंबर लिखा है, यहाँ ग्यारह नंबर लिखा है। दो नंबर अर्थात वीनस, शुक्र। शुक्र का संबंध होता है सीधे सीधे हमारे पैसों से। मेष लग्न के जो जातक होते हैं वो सदैव अपने धन की वृद्धि के द्वारा, मतलब धन का मतलब धन आपके पास है उसे फिर से आपने किसी कार्य पर लगा दिया और उसके माध्यम से आपकी धन की वृद्धि होगी, चाहे वो आपके व्यापार में लग जाए या फिर उसको आपने बैंक में या फिर किसी माध्यम से उसे बढ़ाने के लिए यदि आपने लगा दिया, वहाँ से आपके धन की वृद्धि होगी, क्योंकि इसके कारक सदैव के लिए शुक्राचार्य ही बनते हैं, क्योंकि एक धन एक बराबर दो ही होता है और यही दो नंबर की राशि आपके द्वितीय भाव पर आती है। दूसरे रूप से देखा जाए तो दूसरा जहाँ जिसके स्वामी शुक्राचार्य हैं, तो शुक्र का संबंध सीधे सीधे हमारे जीवन साथी या जीवन संगिनी से होता है। तो इस समय पर अपने जीवन साथी या जीवन संगिनी से आप जितना अधिक जुड़ाव रखते हैं, जितना अधिक उनसे प्रेम रखते हैं, आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। जब जब घर की महिलाएं, क्योंकि शुक्र का संबंध महिलाओं से होता है, स्त्रियों से होता है, तो घर की महिलाएं जब पीड़ित होंगी तब तब आर्थिक परेशानी भी मेष लग्न के जातक जातक जातिकाओं को देखने को मिल सकता है। दूसरी ओर माध्यम कौन होगा, तो शनि भी आपके लाभ के स्थान के स्वामी हैं। माध्यम होंगे आपका अपना कर्म। मेष लग्न जो जातक होते हैं वो अपने कर्म से ही अपने लाभ को प्राप्त करते हैं, अर्थात इनके कर्म जो होते हैं, इनके कैरियर जो होते हैं, ये सदैव उसके लिए बहुत फोकस्ड होते हैं, कैसी भी विषम परिस्थितियों में अपना धैर्य नहीं खोते और इसी कारण से स्वयं शनिदेव आपके लाभेश बने हैं। इसलिए लाभ हो सकता है कि लाभ प्राप्ति में कुछ विलंब हो जाए, क्योंकि शनिदेव क्या करते हैं, डीले धीरे धीरे, लेकिन वो जब प्रदान करते हैं तो शनि देवता का जो संबंध होता है वो धीरे धीरे ही बहुत कुछ बढ़ा जाते हैं या फिर धीरे धीरे ही बहुत कुछ घटा जाते हैं। तो भाई आपके इनकम भाव के स्वामी हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा आप कब धनवान बन बन गए और आर्थिक रूप से आप संपन्न हो गए। अब तीसरा चौथा हमने समझा कि अब खर्च को रोकने का उपाय क्या ऐसा किया जाए जिससे हमारे खर्च रुक जाए। तो इसके लिए आप समझिएगा बारहवां घर हमारे खर्चों का होता है, जहाँ से हमारे जो धन खर्चा है, जो हानि है, जो हमने जो प्राप्त जो अर्जित धन है उसका इन्वेस्टमेंट भी हमारा बारहवां घर है। इस भाव के स्वामी बारह नंबर बने हैं जो कि मोक्ष त्रिकोण की राशि है। अब यहाँ के स्वामी स्वयं देवगुरु बृहस्पति बने हैं। तो यदि आपको चाहिए कि आर्थिक रूप से सदैव सबल रहना है, यदि आपको खर्च को रोकना है, तो भगवान विष्णु, भगवान नारायण या उनके जो स्वरूप होते हैं या उनके जो अवतार होते हैं श्री राम, श्री कृष्ण, इनका पूजा, इनका पाठ, इनकी अनुग्रह से ही आपकी आर्थिक समृद्धि काफ़ी अधिक बढ़ सकती है। अब इसमें मैटर ये करता है कि आपके जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति क्या है, इसके आधार पर और ज़्यादा क्लियरिटी आ पाती है कि वास्तव में स्थिति क्या है। यहाँ हम सिर्फ आपके लग्न के माध्यम से बता रहे हैं। <coughs> क्षमा कीजिए।
अब कौन से वो उपाय हैं जिसके द्वारा आर्थिक समृद्धि को प्राप्त किया जा सकता है, क्या हम करें जिससे सदैव हम आर्थिक रूप से संपन्न रहें? तो ध्यान दीजिएगा, आपके धन भाव के स्वामी सदैव के लिए शुक्राचार्य हैं। शुक्र शुक्राचार्य अर्थात शुक्र की जो दिशा होती है वह आग्नेय दिशा बताई गई है, इसलिए आग्नेय दिशा को आप बड़ा स्वच्छ साफ रखें। जहाँ पर अधिकतर घरों पे देखा गया है कि आग्नेय दिशा पर किचन या रसोई घर जरूर मिलता है। उस स्थान को जितना स्वच्छ रखेंगे आर्थिक समृद्धि बढ़ेगी। जो शुक्र का संबंध होता है सीधा सीधा पत्नी से, इसलिए पत्नी से संबंध अच्छा रखें। किसी प्रकार से उनसे तनाव इत्यादि होगा तो सीधे आपके आर्थिक विषमता का यह कारण बन सकता है। शुक्र का संबंध धन से होता है, इसलिए आप यदि करना चाहें तो एक गुल्लक इत्यादि भी, एक गुल्लक चाहे मिट्टी का गुल्लक हो या किसी धातु लकड़ी इत्यादि का गुल्लक हो सकता है, इसे आप अपने घर के आग्नेय दिशा में रखिए। अब भाई प्रश्न ये उठ सकता है कि घर में हो सकता है आप मेष लग्न के हैं, आपकी पत्नी किसी दूसरे लग्न की हो या फिर बच्चे कोई दूसरे लग्न के हों, तो उस आधार पर किसका प्रभावी माना जाए? तो याद रखिए रखिएगा इसके लिए जो घर के मुखिया हैं उनको लिया जाता है। मुखिया अर्थात जो कमाऊ है, जिन जिनके द्वारा ही आर्थिक वृद्धि होती है, उनके राशि के अनुसार ही इस कार्य को किया जाना चाहिए। तो आग्नेय दिशा में गुल्लक रख करके भी आप धन लाभ प्राप्त कर सकते हैं और भगवान नारायण, श्री कृष्ण, श्री राम की पूजा सदैव आपके आर्थिक समृद्धि को यहाँ पर बढ़ाने का कार्य करेगा। दूसरी ओर गुरु, ये स्थान गुरु का है जो खर्च रोकने का, तो इसलिए हमने कहा कि किसी अगर पानी आपके आग्नेय दिशा में पानी अधिक प्रवाह बढ़ रहा है तो वहाँ पर धन की अधिकता बढ़ेगी, अर्थात वहाँ धन ज़्यादा खर्च होने की संभावना रहेगी। यदि आग्नेय दिशा आपका गंदा रहा, किसी कारण से वहाँ पर कुछ बर्तन, जूठे बर्तन पड़े हुए हैं, तो वो सदैव धन की कमी को प्रदर्शित करेगा। तो वहाँ पर आपको समझते हुए आपको आगे बढ़ना है। याद रखिएगा, भगवान नारायण जहाँ पर होते हैं, माता लक्ष्मी को स्वतः चल करके उस स्थान पर आना पड़ता है, क्योंकि आपने देखा होगा, अधिकतर सभी जगह देखा होगा कि भगवान नारायण जहाँ पर होते हैं वहाँ माता लक्ष्मी जी होती ही होती हैं। इसलिए लक्ष्मी जी की कृपा चाहिए तो भगवान नारायण का अनुग्रह यदि आपको मिल जाए तो माता लक्ष्मी नारायण दोनों की कृपा आपके जीवन पर वरद हस्त बन करके आपके सुख समृद्धि को बहुत आगे बढ़ा देगी। उम्मीद है आप सबने इसे समझा, आप सबने इसे जाना। यदि आपने इसे समझा जाना, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। और हाँ, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आप सभी का दिवाली बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय माँ लक्ष्मी।